नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rajdeep Sajwan और आज हम बात करेंगे 90 के दशक में प्रसारित होने वाले लोकप्रिय धारावाहिक श्रीकृष्णा में भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाने वाले इन तीन अभिनेताओं के बारे में। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको श्रीकृष्णा धारावाहिक से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूं कि श्रीकृष्णा धारावाहिक में भगवान श्रीकृष्ण का किरदार 3 नहीं बल्कि 6 कलाकारों ने निभाया था। पहले 3 कलाकार ऐसे थे जिन्होंने भगवान श्रीकृष्ण के बाल स्वरूप का किरदार निभाया था। हालांकि अभी इनके बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। जैसे ही इनके बारे में कुछ पता चलता है तो मैं आपको बता दूंगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले बात करते हैं उस कलाकार के बारे में जिन्होंने Shree Krishna Serial में बालक श्री कृष्ण का किरदार निभाया था। वह कलाकार थे अशोक कुमार बालाकृष्णा, जो कि साउथ के एक मशहूर अभिनेता है। उनका जन्म 12 दिसंबर 1981 को तमिलनाडु के थंजावुर जिले में हुआ था और उनके पिता का नाम आर बालाकृष्णा है और उनकी माता का नाम राधा है। उनका एक भाई भी है जिसका नाम MV Shiva Shankar है। वहीं उनकी पढ़ाई लिखाई की बात करें तो उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई मुंबई के फातिमा हाई स्कूल से पूरी की। उसके बाद उन्होंने मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज से ग्रेजुएशन पूरी की। बचपन से ही उन्हें अभिनय का काफ़ी शौक था, इसलिए उन्होंने कपूर एक्टिंग इंस्टीट्यूट से एक्टिंग का कोर्स किया। इसके अलावा वह स्टेट फाइट्स और जिम्नास्टिक की भी ट्रेनिंग ले चुके हैं। दोस्तों, वह केवल 13 साल के थे जब उन्होंने रामानंद सागर के टीवी सीरियल श्रीकृष्णा में छोटे श्री कृष्ण का किरदार निभाया था। इस सीरियल में उन्होंने अपने अभिनय से सबका दिल जीत लिया था और इस सीरियल से उन्हें काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता भी मिली। वहीं वर्तमान समय की बात करें तो अब वह साउथ के एक बड़े सुपरस्टार हैं जो कि कई बड़ी फिल्मों में काम कर चुके हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं रामायण सीरियल में कुश और Shree Krishna Serial में युवा श्री कृष्ण की भूमिका निभाने वाले अभिनेता Swapnil Joshi जी के बारे में। दोस्तों, उनका जन्म 18 अक्टूबर 1977 को मुंबई में हुआ था। उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई बायरामजी जीजाबाई पारसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूट से पूरी की और उन्होंने अपने अपने करियर की शुरुआत मात्र 9 साल की उम्र में रामायण सीरियल में कुश की भूमिका निभाकर की थी। इस सीरियल में उन्हें कुश की भूमिका में लोगों द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था। दोस्तों, वैसे मैं आपको बता दूं कि रामायण सीरियल में उन्हें कुश का किरदार विलास राज जी ने दिलाया था, जिन्होंने कि श्रीकृष्णा धारावाहिक में कंस का किरदार निभाया था। रामायण सीरियल की सफलता के बाद जब रामानंद सागर ने 1993 में श्रीकृष्णा धारावाहिक का निर्माण किया तो वहां पर Swapnil Joshi जी को श्री कृष्ण का रोल दिया गया और इस रोल में उन्होंने राधा संग प्रेम, कंस वध, द्वारका का निर्माण आदि जैसे कई एपिसोड में काम किया। इस सीरियल से उनकी लोकप्रियता इतनी बढ़ी कि आज भी ज़्यादातर लोग उन्हें कृष्ण के किरदार के लिए याद करते हैं। श्री कृष्णा सीरियल में भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाने के बाद भी उन्होंने कई टीवी सीरियल्स और फिल्मों में काम किया।
तुमने रंग ऐसा डाला, बंधन में बंध गया बांधने वाला। कौन रमापति कैसा ईश्वर, मैं तो हूँ गोकुल।
टीवी सीरियल्स की बात करें तो वह कई टीवी सीरियल्स में काम कर चुके हैं, जैसे भाभी जी हद कर दी, देश से निकला होगा चांद, कॉमेडी सर्कस, सजन रे झूठ मत बोलो आदि जैसे कई टीवी सीरियल्स में काम कर चुके हैं। वही फिल्मों की बात करें तो वे कई फिल्मों में भी काम कर चुके हैं, जैसे गुलाम ए मुस्तफ़ा, दिल विल प्यार व्यार, welcome जिंदगी, लाल इश्क आदि। इसके अलावा वे कई मराठी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। वहीं उनकी निजी जिंदगी की बात करें तो वे 2 बार शादी कर चुके हैं। उनकी पहली पत्नी का नाम अर्पणा था और बाद में किसी कारण से उनका तलाक हो गया था और 2011 में उन्होंने दूसरी शादी कर ली थी। उनकी दूसरी पत्नी का नाम लीना आराध्य है और उनके 2 बच्चे भी हैं। दोस्तों अब बात करते हैं श्री कृष्णा धारावाहिक में भगवान श्री कृष्ण की मुख्य भूमिका निभाने वाले अभिनेता Sarvdaman D Banerjee जी के बारे में। उनका जन्म 14 मार्च 1965 को यूपी के उन्नाव जिले में हुआ था। उनका जन्म एक बंगाली हिंदू ब्राह्मण परिवार में हुआ था। वहीं उनकी पढ़ाई लिखाई की बात करें तो उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई सेंट अलायंसेस स्कूल कानपुर से पूरी की। दोस्तों उन्हें बचपन से ही अभिनय का काफ़ी ज़्यादा शौक था और उन्होंने तभी तय कर लिया था कि वे अपना करियर अभिनय में ही बनाएंगे। इसलिए एक्टिंग सीखने के लिए वे पुणे के फिल्म इंस्टीट्यूट FTII से ग्रेजुएशन किया और उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत 1981 में आई फिल्म आदि शंकराचार्य से की। इस फिल्म को करने के लिए उन्होंने अपना सिर तक मुंडवा दिया था और इस फिल्म में उनके बेहतरीन अभिनय ने सबको अपना दीवाना बना दिया था। यही नहीं बल्कि इस फिल्म को 4 बार राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल चुका है। फिल्म आदि शंकराचार्य करने के बाद उन्होंने कई साउथ की फिल्मों में भी काम किया और वहां भी उनके अभिनय को खूब सराहा गया। अपने बेहतरीन अभिनय के दम पर उन्हें 1993 में श्री कृष्णा सीरियल में भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाने का मौका मिला और इस किरदार ने उनकी जिंदगी बदल दी। इस सीरियल में भी लोगों ने उनके अभिनय को खूब सराहा। जैसे ही लोग उन्हें टीवी पर देखते थे तो लोगों को लगता था कि वे सचमुच भगवान श्री कृष्ण के दर्शन कर रहे हो। श्री कृष्णा सीरियल से उन्हें काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता भी मिली और इसके साथ भी उन्होंने 1998 में स्वामी विवेकानंद, 1995 के सीरियल अर्जुन, 2001 में जय गंगा मैया और 2005 में ओम नमः शिवाय आदि जैसे कई धारावाहिक सीरियल्स में काम कर चुके हैं। और आखिरी बार वे हमें 2016 में आई film MS Dhoni the untold story में महेंद्र सिंह धोनी के कोच के किरदार में नजर आए थे। वहीं वर्तमान समय की बात करें तो अब वह फिल्मी दुनिया से दूरी बना चुके हैं और उत्तराखंड के ऋषिकेश में गंगा किनारे मेडिटेशन कराते हैं।
दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।